तुम बार्धान मंची नाबालिक ने ग्रेटी तरह करा है तो मोदी जी बताएं तो नहीं है तो गिना सकता हूं इसे एक मैंने में ये राजस्तान की परच्छी सरकार है न ये केवल बाते करने के लिए काम करने के लिए इनको पुद्गोर पता नहीं है कहां से सुरू करें कहां गतम करना है कानों व्यवस्ता चिल चिल मैलाओं के साथ लाटकार दिन प्रकी दिन लटनाएं बढ़ रही हैं सारी सारी योजनाएं जो कॉंग्रेस के सर्टार के समय से जहुती उनको सब को बंद कर दिया गया जितने डेवलेप्मेंट के काम थे उनके सब के वर्कोर्डर रोब दिये पैसा रोब दिया गया और कोई काम नहीं कर रहा है कोई भी बंतरी मुख्य बंतरी कोई काम नहीं कर रहे हैं मुख्य बंतरी को कह दिया लिया या आप तो गुंगो राधिस्तार को और यह की बात करो कि S.I.T. बना दिया है S.I.T. बना दिया है भाई बना दिया है S.I.T. पता है एक निरना है लाको निरना करने उसके एक निरना है लेकिन उस S.I.T. में आगे बढ़ो जो हम लोगों पे आरोब लगा रहे थे किसा आप पकड नहीं है सरकार पेपर चोरों को नहीं पकड रही है माप्याओं को नहीं पकड रही है उनको पकड के दिखाओ लोगों को न्याय दिलाओ गायों को बचाओ माता बहने की इज़त बचाओ विखास के काम करो इस ठंड में ठिटू रहे लोग सडकों पे उनके लेकिन उसमें और ज्यादा व्यवस्ता है कैसे ठीक हो इसके बारे में आपका क्या वीजन आपने क्या किया वो बताओ कोई तो कह रहा है मेरे को स्वायते मंतरा लेनी मिला कोई कह रहा है बच्चे पैदा जाना करो कोई कह रहा है डाक्टर के कीड़े पड़ेंगे कोई कह रहा है मैं ट्रांसफर करा दूँगा वो ही कुछ कह रहा है आप देखिये नम मतलब रोजाना के अगर आप इनके जो कोटेशन जो वर्जन जो इनकी बात अगर देखोगे तो आपको वो ही वो चलवना पड़ेगा एक काम बता दीजिए कि इस सर्टार ने सो दिन की कारिये योजना बनानी की बात पहले दिन की की मुख्य बंत्री की शे ने खुद ने आप अधाये साब सर्टार बने तीन डिसम्बर को रिजट आया था कितने दिन होगे साब डेट मैने के लग्पक होने लगे होगे 24-23 दिन बनी की कारी हो जाना कोई विवार की कारी हो जाना आपने चलाई कोई टीवी चनल पे चलाई कोई पत्रकार ब्रेंट मेंटिया ने कहीं छापी सो दिन की कालिये योजना बनाने के सो दिन लग जाएं और इससे ज्यादा भी लग जाएं तो कोई अधिशोग देदी तो इन कुछ कर नहीं रहे हैं भाई साफ आप भी फ्रेटकों इनके मंक्री भी फ्रेटका हैं पर से को आप आप भाई अनले शादें लगां गलाइस कर कल रात खो वायाना में रेप है शादो पे टेमेड आप नवी के साथ इससा आप अध्या हो जाती है कि वाया जेएस्टा Hmm गुजरात मोडल ने देश को परबाद करने का मोडल है। हो रहा है। राजस्तान को गुजरात मोडल नहीं बने देगे। राजस्तान राजस्तान ही रहेगा। राजस्तान का अपना मोडल होगा। अगर मेरे भाई आपका सवाल मेरी आपका जवाब शिपा हुआ है। कॉंग्रेस पचीज सीटों पर लड़े कि इसमें किसी को कोई सब्सक्त नहीं होना चाहिए। करता है। अगर इंडिया लाइंस हमारे प्टिया अला कमानता है करता है तो उन ओंगेसी लड़ रही है। वो तो कोई लड़ लड़ रही है था हुआ पचीज सीटों पर हम लोग लड़े कि इसमें किसी को सब्सक्त नहीं होना चाहिए। वहान पर तै होगा कि किस से ऑलाइंस कॉन इंडिया आलाइंस में है, कौन आलाइंस कहां कितने सीथे छोड़नी है, किस को देनी है, यह हमारा स्रेट का भी से नहीं है. अपने पेडिकर से तुराओ लडना है अधिकर से तुराओ लडना है। आज भी वाज़िपाने उनी अप्सरों के भगसा दाया, यह तर तो आपकी योज़नों की आरोप लगाते थे, वो आरोप ही पिर्मियाद लगाते थे, क्योंकि उनको सत्ता में आना, इसकी जूटा आरोप लगा रहे हैं, यह हमारी जो बात प्रमानिक हो गई है, इनकी लिस् सत्तार में अच्छी योज़नाई बनाई, वो सब समर्वे के साथ में हमने अथ्का काम किया, इसके उपर की बोर लगा रहे हैं, तो अच्छी बात है हमारे लिए को, जूटी बाते करके, सत्ता में आगे आया तो भी जासेता है, आगे तो आगे, यह तो बात सामने आपके, किया है आगे गने एिए गनाई, जी बाती बात के सिर्टे गिए!